प्रेज द लॉर्ड प्रभु यीशु मसीह के नाम की स्तुति हो। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ और ये विषय है कि क्यों हमारी फास्टिंग फ्रूटफुल नहीं हो पाती। हम कई दिनों का उपवास रखते हैं, उसके बावजूद भी हमारे जीवन में कोई भी बदलाव नहीं दिखाई देता है। हमने जिस उद्देश्य से उपवास रखा है वो उद्देश्य हमारा पूरा नहीं होता है। हमारी मनोकांक्षा कह सकते हो पूरी नहीं होती है। स्थिति वैसी की ही वैसी बनी होती है। ऐसा क्यों होता है? अगर हम ये समझने की कोशिश करें कि ज़्यादातर लोग जो फास्टिंग रखते हैं वो एक्चुअल में फास्टिंग ना हो के सिर्फ डाइटिंग रहती है। प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि ये दुष्ट आत्माएँ बिना उपवास और प्रार्थना के नहीं निकलती। जब योना ने नीनवे में प्रचार किया तो वहां पर इस प्रकार से लिखा है कि सभी लोगों ने तीन दिनों तक ना तो कुछ खाया ना पिया, और तीन दिनों तक वो टाट ओढ़कर परमेश्वर की दुहाई देते रहे। इसके बाद हम यहोशापात के बारे में पढ़ते हैं। यहोशापात ने भी उपवास का प्रचार कराया और वो परमेश्वर की महिमा करने के लिए परमेश्वर के मंदिर में पहुंचे और उन्होंने परमेश्वर के आगे मिन्नतें करी, परमेश्वर के आगे वो गिड़गिड़ाए, परमेश्वर से प्रार्थना करी। तो हम ये जो कॉम्बिनेशन जो है उपवास और प्रार्थना का, ये हम देखते हैं। लेकिन ज़्यादातर हम जो फास्टिंग रखते हैं वो डाइटिंग से बढ़कर कुछ नहीं होती है। हमको लगता है उपवास का मतलब ये है कि बस कुछ न खाना, सिर्फ लिक्विड है ना, चाय और जूस ये सब ले लेना, पानी वगैरह पी लेना, कुछ खाना नहीं सुबह से शाम तक, ये उपवास होता है और इसका हमें फल मिलेगा। बट मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आपका ये जो प्रयास है ये इनइफेक्टिव है, क्योंकि वचन कहता है प्रार्थना और उपवास ये दोनों जोड़ीदार हैं, ये दोनों जोड़ीदार हैं। अगर आप सिर्फ किसी एक हिस्से पर फोकस कर रहे हैं तो आपको उतने इफेक्टिव रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। आप जब भी उपवास रखें आप उसके साथ प्रार्थना ज़रूर करें, अदरवाइज़ वो डाइटिंग से बढ़कर कुछ नहीं है, है ना। हमने सुबह से लेकर कुछ नहीं खाया शाम तक, शाम को पाँच मिनट के लिए धन्यवाद प्रभु तूने उपवास रखने की सामर्थ्य दी, उपवास ख़त्म किया और फिर खाना शुरू किया। लेकिन आप कितनी देर परमेश्वर के वचन को पढ़ पाए उस दौरान, कितनी देर आपने प्रार्थना करी?
ये बात आपको समझना है। उपवास का मतलब होता है ऊपर वाले के साथ वास करना। आप तो दिन भर अपने दुनियादारी में, अपनी नौकरी में, अपने काम काज में लगे रहे, है ना। आपने हो सकता है किसी की बुराई भी मुंह से निकल गई हो, किसी के ऊपर गुस्सा भी कर दिया हो। उपवास सिर्फ पेट का ही नहीं होता है, उपवास आंखों का होता है, उपवास जुबान का होता है, उपवास मन का होता है। प्राण, आत्मा और देह, ये तीनों आपकी फास्टिंग में लगनी चाहिए। ज़्यादातर हम सिर्फ शरीर से उपवास रखते हैं, लेकिन हमारे माइंड, हमारे सोल, हमारे thoughts, what about them? We have to think. अगर आप चाहते हैं कि आपके उपवास का आपको फल मिले, चीज़ें बदलें, तो आप उपवास के साथ प्रार्थना को ज़रूर शामिल करें। अपने आप को पवित्र रखें, गलत चीज़ें ना देखें, गलत चीज़ें ना बोलें, ऐसी कोई भी चीज़ आपके सामने नहीं आनी चाहिए। उपवास का मतलब है ऊपर वाले के साथ वास, और जब आप उसके साथ वास करना चाहते हैं तो आपको पवित्रता अपने अंदर रखनी होगी, है ना। सो सिर्फ डाइटिंग ना करें। अगर आप सिर्फ खाना नहीं खा रहे वो उपवास नहीं है, वो डाइटिंग है। लेकिन अगर आप प्रार्थना और पवित्रता अपने उस भूखे रहने के समय के दौरान भी लेकर आएंगे, तब वो सच्चा उपवास कहलाएगा। और इस दौरान आप कोशिश करें कि आप गरीबों को दान दें, अनाथों और विधवाओं की सुधि लें आप, है ना। अनाथों और विधवाओं की सुधि लें, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत आप पूरी करें, जो भूखे हैं उनको खाना खिलाएं। आपका उपवास हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव होगा और स्वर्ग से आपको इसका उत्तर और प्रतिफल ज़रूर मिलेगा। आमीन। आप इन वचनों को सुने, शेयर करें प्रभु यीशु मसीह के नाम की महिमा के लिए। आमीन।